गुड मॉर्निंग दोस्तों, सत्रह फरवरी की एक अच्छी सुबह के साथ में एक आपके लिए ब्रेकिंग खबर है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड परीक्षा तीन फरवरी को आपका एग्ज़ाम हुआ था एएनएम और जीएनएम स्टाफ नर्स का लिखित माध्यम से। दोस्तों, इस भर्ती में भी जो है यहाँ पर फर्जीवाड़े की जो है शिकायत निकल कर आई है और OMR शीट बदलकर पास करवाने का झांसा देकर ठगी करने वाला यहाँ पर बड़ा आरोपी गिरफ्तार हो चुका है। मामला लाखों का है और इस भर्ती के अंदर ANM-GNM में भी OMR शीट को बदलने के संबंध में फर्जीवाड़े में यहाँ पर बड़ी गिरफ्तारी हुई है। बात करेंगे ब्रेकिंग खबर के साथ में सुबह दैनिक भास्कर और राजस्थान पत्रिका की खबर के साथ में। देखिए आपके सामने खबर है, प्रतियोगिता परीक्षा में OMR शीट बदलने का झांसा देकर ठगी करने वाला गिरफ्तार एंड OMR शीट बदल पास करवाने का झांसा देकर ठगी करने वाला गिरफ्तार। किस तरह से इन्होंने इस साजिश को अंजाम दिया, किस तरह से इन्होंने OMR शीट को जो है बदलने की कोशिश की, किस तरह से ठगते हैं पैसे छः लाख दस लाख पंद्रह लाख लेकर और पास कराने का झांसा देते हैं, तो सभी कुछ चीज़ों को इस वीडियो में आपके सामने प्रस्तुत करने वाले, समझाने वाले हैं। देखिए समझना, तीन फरवरी 2024 को एएनएम और जीएनएम भर्ती परीक्षा हुई थी आपकी, ठीक है। तो इसमें स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप एसओजी ने 6 लाख रुपए लेकर एएनएम और जीएनएम भर्ती परीक्षा 2023 की OMR शीट बदलकर पास करवाने का झांसा देकर ठगी करने वाले को गिरफ्तार कर लिया है। एडीजी एसओजी वीके सिंह ने बताया कि आरोपी महेंद्र सिंह चौधरी निवासी गांव खड़ीन बाड़मेर का गिरफ्तार किया गया है। आरोपी ने चार लोगों से 12 लाख रुपए हड़प लिए हैं। बहुत बड़ी खबर है दोस्तों, और इसका कितना असर अब जो है आने इस भर्ती पर पड़ेगा वो तो आने वाला समय बताएगा और चर्चा भी करेंगे इस वीडियो के अंदर। एसओजी टीम ने आरोपी से बातचीत की। इस दौरान आरोपी ने जीएनएम भर्ती परीक्षा में पास कराने के लिए छह लाख रुपए मांगे। पूछताछ में सामने आया कि आरोपी साथी प्रीतम गुर्जर और उसकी महिला साथी के साथ मिलकर ठगी करता है। महेंद्र ग्राहक ढूंढकर लाता है। यानी इस मामले में क्या होता है, इसमें महिला इन्होंने दोस्त भी रख रखी है, महिला है, तीन जने हैं ये, तो महिला के साथ में ये पूरा जो है खेल रचते हैं। अब किस तरह से रचते हैं उसको आपको समझने की कोशिश है।
तो कैसे क्या कुछ किया, और ये देखिए आप यहाँ पे फोटो भी देख सकते हो महेंद्र चौधरी, ठीक है। ये देखिए खुद की जगह डमी अभ्यर्थी बैठाने पर भी पहले ये गिरफ्तार हो चुका है। ANM-GNM भर्ती की बात कर रहा हूँ, राजस्थान में जो अभी हुई थी एग्जाम तीन फरवरी को, इसमें देखिए क्या कुछ मामला आ रहा और कैसे क्या कुछ इन्होंने किया। स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप एसओजी ने प्रतियोगिता परीक्षा की OMR शीट बदलने का झांसा देकर ठगी करने के मामले में एक जालसाज को गिरफ्तार किया है। एसओजी ने सूचना मिलने पर हेड कांस्टेबल को अभ्यर्थी बनाकर जाल बिछाया। जैसे ही एसओजी, एसओजी क्या होता है, स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप होता है पुलिस का, जो विशेष जो चीज़ें होती है, विशेष जो एक्टिविटी होती है उनको जो है मैनेज करता है, पुलिस का ही ऑपरेशन ग्रुप होता है, ठीक है। तो जैसे ही एसओजी को खबर चल, पता चली, इन्होंने अपना एक हेड कांस्टेबल को अभ्यर्थी बनाया और जाल बिछाया, ठीक है। अब जाल कैसे बिछाया ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने क्या किया, आरोपी को स्टैचू सर्किल से गुरुवार को पकड़ा और अनुसंधान के बाद शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया। यानी स्टैचू सर्किल है अपने जयपुर में, वहां से पकड़ा आरोपी को और गिरफ्तार किया। कैसे किया देखिए, और क्या कुछ मांग की गई थी आरोपी के आरोपी की तरफ से? एडीजी वीके सिंह ने बताया, बाड़मेर में लाबू का तला निवासी महेंद्र चौधरी को गिरफ्तार किया गया है। सूचना मिली थी कि महेंद्र चौधरी एएनएम भर्ती परीक्षा 2023 व जीएनएम भर्ती परीक्षा के नाम से पैसे मांग रहा है। ठीक है, इस पर हेड कांस्टेबल महावीर सिंह को डमी अभ्यर्थी बनाया गया। अब सुनिएगा, जैसे ही पता चला एसओजी को कि पैसे मांगे जा रहे हैं ANM GNM परीक्षा के नाम से, तो यहाँ पर हेड कांस्टेबल है महावीर सिंह जी, इनको एक अभ्यर्थी डमी अभ्यर्थी बनाया। डमी अभ्यर्थी यानी होता है झूठ माट का अभ्यर्थी, ताकि पकड़ में आ जाए आरोपी। ठीक है, अब इसमें क्या हुआ, आरोपी से बात करवाई गई इसकी, तो आरोपी से बात करी और आरोपी ने एएनएम भर्ती परीक्षा में OMR शीट बदलने का आश्वासन दिया। इसके बदले में छः लाख रुपये में सौदा तय हो गया। सुनिएगा क्या कैसे क्या कुछ हुआ। अब क्या हुआ, आरोपी ने पचास हज़ार रुपये बैंक खाते में ट्रांसफ़र करवा लिए। अब इसको ये पता नहीं है बेवकूफ़ को कि इसके वाट लगने वाली है। एसओजी स्पेशल ग्रुप होता है और बहुत जो है एक तरह से बोल सकते हो बहुत तेज़ तर्रार ग्रुप, पुलिस ग्रुप होता है, पुलिस का ग्रुप होता है। अब पैसे तो ट्रांसफ़र हो गए भैया, ठीक है। अब गुरुवार को जयपुर पहुंचने पर OMR शीट दिखाने के बाद ढाई लाख रुपए लेने की बात कही, यानी इस आरोपी ने OMR शीट भी दिखा दी। अब बड़ा सवाल तो ये है कि इस अभ्यर्थी के पास OMR शीट आई कहाँ से। अब उसका भी मैं आपको जवाब देता हूँ इस वीडियो के अंदर, ध्यान से समझेगा। इसमें देखिए, OMR शीट दिखाने के बाद ढाई लाख रुपए लेने की बात कही। आरोपी गुरुवार को जयपुर पहुंचा, लेकिन एसओजी की लगातार कार्रवाई का हवाला दिया और जगह बदलते हुए शाम को स्टैचू सर्किल पर मिलने बुलाया। अब स्टैचू सर्किल पर मिलने बुलाया तब आरोपी को पकड़ लिया गया और आरोपी खुद को खुद की जगह डमी अभ्यर्थी बैठाने के मामले में पहले गिरफ्तार हो चुका है, जिसने उसके बाद ठगी शुरू कर दी है। यानी भैया फर्जीवाड़ा हुआ या ठगी का मामला हुआ, ये कैसे भी बंद नहीं हो सकता। चाहे आपकी कोई सी भी सरकार हो, चाहे आपकी कोई सी भर्ती परीक्षा हो, कोई ना कोई से तो ऐसे मामले आ ही जाते हैं जहाँ पर ऐसी खबरें निकल कर सामने आती है। अब इसमें मामला देखिए कैसे क्या कुछ हुआ था। अभ्यर्थियों को मिलने वाली OMR शीट की फ़ोटो खींच लेते थे ये, और मतलब हाथ का खेल जिसे कहते हैं ना अपन, हाथ का खेल है भैया, जादूगर जिस तरह से हाथ का खेल दिखाता है वही ये करते हैं आरोपी, है ना। अब बहुत सारे लोगों का सवाल होगा सर फर्जीवाड़ा हुआ या नहीं हुआ, तो ये खबर पढ़ने के बाद में आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी जिसको मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक बजरंग सिंह शेखावत ने बताया कि आरोपी महेंद्र से में महेंद्र से ये है महेंद्र, इससे पूछताछ में सामने आया कि गिरोह में उसका साथी प्रीतम गुर्जर। अब कौन कौन शामिल है भैया इसके साथ में? एक तो प्रीतम गुर्जर है और उसकी महिला मित्र भी शामिल है, ठीक है। अब लेडीज़ को तो इसलिए रखा जाता है ना क्योंकि लेडीज़ को देख के कोई भी पिघल जाता है सामने, है ना। दोनों साथी अभ्यर्थी से उसको मिलने वाली OMR शीट मंगवाते हैं। ये क्या करते हैं आरोपी कि जैसे कि मान लीजिए आपने पेपर दे के आ गए, अब आपके पास क्या होती है OMR शीट की क्या होती है, प्रिंट होती है, कार्बन कॉपी होती है, तो वो मंगवाते हैं। तो अब कार्बन कॉपी ये मंगवाते हैं आरोपी। अब ये क्या करते हैं, कार्बन कॉपी ले आया और ये भी जैसे ये मिलने आ गया और अपना स्टूडेंट भी मिलने आ गया, स्टूडेंट ने OMR शीट दिखा दी भैया इसको, ठीक है। अब ये क्या करते हैं आगे देखना, ध्यान से सुनना। OMR शीट मंगवाते हैं और फिर बातों में उलझाकर उसकी फ़ोटो खींच लेते हैं। ये जो OMR शीट की कार्बन कॉपी होती है ना, इसका फ़ोटो खींच लेते हैं भैया ये, ठीक है। अब फ़ोटो खींच लिया, अब आरोपी का साथी दूर चला जाता है और अभ्यर्थी के सामने आरोपी अपने साथी को फ़ोन करके OMR शीट के संबंध में जानकारी लेता है।
ठीक है, दूर जाकर OMR शीट की फोटो से सवालों के उत्तर देखकर आरोपी का साथी अभ्यर्थी को OMR शीट से मिलान करवाता है ताकि अभ्यर्थी को संदेह ना हो और फिर पैसे लेकर भाग निकलते हैं। मामले में प्रीतम और उसकी महिला मित्र की तलाश की जा रही है। यानी ये तो पकड़ में आ गया महेंद्र चौधरी, लेकिन उसका प्रीतम प्यारे उसका प्रीतम प्यारा जो दोस्त है और उसकी महिला मित्र है उसको ढूंढा जा रहा है। मामला समझ में आया होगा, मैं समझाता हूँ। मान लीजिए ये महेंद्र है और ये कोई अभ्यर्थी है अपना। अब इसने बुलाया इसको OMR शीट लेके, तो अभ्यर्थी भी आ गया भैया OMR शीट लेके। अब OMR शीट दिखाई किसने, अपने अभ्यर्थी ने OMR शीट दिखाई किसको, इसको, ठीक है। अब ये क्या करता है महेंद्र कि वो महिला मित्र जो होती है उसके साथ इसको उलझा देता है बातों में, और ये जो महेंद्र है पीछे से उसकी OMR शीट का फ़ोटो खींच लेता है, ठीक है। अब OMR शीट का फ़ोटो खींचने के बाद में झूठे माट फ़ोन करता है, और फिर फ़ोन करने के बाद में क्या होता है कि फ़ोन करने के बाद ये बोलता है स्टूडेंट से, विद्यार्थी से कि भैया ये देखिए आपकी OMR शीट हमारे पास है, इस तरह का आपने जो पेपर दिया था ये देखिए हमारे पास प्रूफ है कि आपने ये पेपर दिया था, अब आप हमारे अकाउंट में ढाई लाख, पाँच लाख, दस लाख डाल दो, आप पैसे डालने के बाद में आपको जो है हम पास करवा देंगे इस भर्ती परीक्षा में। इस तरह से मामला उलझता है, इस तरह से जो है अभ्यर्थी अपने फंस जाते हैं। तो हमारी भी रिक्वेस्ट रहेगी कि इस तरह के जाल साजे में नहीं आए, जो कि आप समझते हो कि कहीं ना कहीं जुगाड़ बिठा ले, कहीं ना कहीं जो है मामला फिट हो जाए, पैसे दे के जो है पास हो जाए, तो ये नहीं होता भैया। पहली बात तो ये है, फर्जीवाड़ा एक अलग चीज़ होती है, ठगी मामला एक अलग बात होता है। ये जो मामला है ये ठगी का मामला है, ठीक है, ठगी करी है और इसका असर मेरे हिसाब से इस भर्ती के रिजल्ट पर आ, कुछ नहीं पड़ेगा और इस भर्ती की आंसर की पर भी कुछ नहीं पड़ेगा। जल्दी ही 25 फरवरी को आपकी जो है आंसर की जारी होने वाली है एएनएम भर्ती की और जीएनएम भर्ती की, तो क्वेश्चंस मिलाइएगा ताकि आपको पता चल जाएगा। और आपकी जो आंसर की जारी होगी वो मास्टर प्रश्न पत्र के आधार पर जो है जारी होने वाली है, जिसको हम समझा देंगे, ठीक है। अब मामले तो खूब होते हैं, ये देखिए मैं एक और आपको दिखा देता हूँ इसमें मामला। और ये देखिए कृषि पर्यवेक्षक सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस, इसकी उत्तर कुंजिका जारी हो चुकी है। ये भी जो है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने करवाई थी और बीस से आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हो, ठीक है। अब जैसे ही ANM-GNM की जो OMR शीट जारी होगी तो उसके बाद आपको टाइम दिया जाएगा ऑब्जेक्शन लगाने के लिए, आपत्ति लगाने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ें थी, मामला निकल के आया है, हालांकि एक ही मामला निकल के आया है और 12 लाख 6 लाख रुपए का मामला है, हालांकि ये ठगी करने वाला मामला है, फर्जीवाड़ा मामला नहीं है। तो ये चीज़ें थी और ये सभी चीज़ें हमने हमारे टेलीग्राम और WhatsApp ग्रुप पर डाल दी है, ज्वाइन जरूर कीजिए। SALISH NURSING ACADEMY के टेलीग्राम ग्रुप, आपको लिंक हमारे वीडियो के नीचे मिल जाएगा या फिर आप टेलीग्राम पर जाइए सर्च कर लीजिए। साथ ही में WhatsApp ग्रुप भी जरूर ज्वाइन करें आप।